Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज स्टैट्स का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक करेंगे, Mean, Mode और Median. अगर इनमें से कोई दो वैल्यूज हमें गिवन हो और तीसरी वैल्यू हमें निकालने को बोला जाए तो कैसे हम निकाल सकते हैं। ये competitive exams में क्वेश्चंस आते हैं, ध्यान से देखिए इस तरह से, जैसे mean three, median four, find mode. अब इस तरह के क्वेश्चंस में देखिए फोर ऑप्शंस हैं हमारे पास, जिसमें four, five, six, seven, A B C D. इनमें से क्या इसका आंसर होगा, मोड क्या होगा, आप कमेंट बॉक्स में लिख के भेज सकते हैं, जल्दी से भेजिए। और साथ में इसका कंसेप्ट समझते हैं कि कैसे इसको हमने सॉल्व करना है। ध्यान से देखिए, इसमें सॉल्व करने का सिर्फ एक छोटा सा फॉर्मूला याद करना है आपने। क्या फॉर्मूला याद करना है? Three times median is equal to mode plus two times mean. देखो ये रिलेशन अगर हमें याद है तो आप इस तरह का क्वेश्चन इजीली कर सकते हैं। जैसे इस क्वेश्चन में हमारे पास अब मोड निकालना था ना, Median कितना है, फोर है, तो Median की जगह पर फोर फिल कर देते हैं। Mode we need to find, mean, mean कितना है, थ्री, चाहे ब्रैकेट में लगा दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये ट्वेल्व बनेगा, थ्री टू ज़ार सिक्स लेफ्ट साइड में आ जाएगा। तो ध्यान से देखिए हमारा मोड कितना आया, सिक्स आया जी। That means option C is the correct answer. इसी तरह के कई तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं। एक क्वेश्चन और करते हैं, ध्यान से देखिएगा। मान लीजिए हमारे पास Median फोर और मोड सिक्स है। क्या गिवन है, Median फोर और लेकिन Mean की बजाय मोड है, और मोड कितना गिवन है, मोड मान लेते हैं सिक्स गिवन है। ठीक है, क्वेश्चन को चेंज कर देते हैं और हमें अब मोड नहीं निकालना, हमें क्या निकालना है, we need to find mean. चलिए ऑप्शंस एक बार छोड़ ही देते हैं, हम सिर्फ सॉल्व करना सीखते हैं कि कैसे। यहां पर देखिए Median फोर है तो I am filling four here, mode is given as six plus two times mean. अब ये देखिए ये ट्वेल्व, सिक्स इधर आके माइनस होगा, is equal to two times mean. यहां पर ये टू नीचे आ जाएगा, twelve minus six is six, two will go down, तो Mean कितना आएगा, थ्री। तो इस क्वेश्चन में Mean कितना आया जी, थ्री आया। लेकिन फॉर्मूला याद रखना है, क्या फॉर्मूला है, three time median is equal to mode plus two times mean. इतना याद रखने से इस तरह के क्वेश्चंस इजीली हो जाएंगे। I hope आपको ये कंसेप्ट समझ आया होगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिए। Thank you so much.